आईए चलते हैं अब किबबर विलेज की तरफ जो की मॉनिस्ट्री से 6 किलोमीटर के आसपास है किबबर 14200 फिट की उचाई पर बसा गाउं है जिसकी दूरी काजा टाउन से 19 किलोमीटर है किबबर विलेज बाई बस भी पहुचा जा सकता है जो काजा टाउन से एविनिंग 5 अकलॉक चलती है मेरे पीछ दिखाई दे रहा ये विलेज ये है किबबर विलेज इस्पिती वैली का जिसकी अबादी पांसो के आसपास है सतर असी घर है यहां पर और विंटर के टाइम में यहां पर तीन फुट चार फुट के आसपास स्नोफॉल होता है और विंटर में भी अब क्वाइट पॉपलर हो रखा है इस्पिती वैली भूमने के लिए अच्छे हो गए है तो मोटरेवल रोड है तो गाड़ियों से आप विंटर के टाइम में भी इस्पिती वैली आ सकते हो गूमने के लिए एक्स्प्लोर करने के लिए यह किबबर विलेज का इंट्रेंज किबबर वाइड लाइफ संचुरी स्पिती वाइड लाइफ डिविजन हिमाचल प्रदेश किबबर वाइड लाइफ संचुरी में स्नो लेपर्ड, आइबैक्स, रेड फॉक्स और तिबतन उल्फ भी पाय जाता है किबबर विलेज पॉपलर है अपने अमेजिंग लैंड स्केब व्यू के लिए जिसकी जियोग्राफी सिमलर टू लटाक जैसी है किबबर विलेज में स्टे का ओप्सन एविलेबल है, बहुत सारे होम स्टे एविलेबल हैं रेजिनेवल प्राइज पर क्या नम हूँ आपका आपका अच्छा इसी गवह में रहते हूं ना आप में यह सारे घर मड़हूस के हैं पुराने तरीकों से बना हुआ यह घर किबर विलेज का तो कुछ-कुछ इस तरह का दिखता है आपका यहाँ पर स्कूल भी है प्रामरी स्कूल यह देखे यहां के घर बिल्कुल ही अलग तरह के मेरे पीछे दिखाई देरा स्टूपा यह किबर विलेज का तो आईए किबर विलेज दिखाता हूँ मैं आपको कैसा है हाई इल्टिटूट पे है यह बसा हुआ विलेज किबर विलेज और यह बहुत ओरल स्टूपा है किबर विलेज का वियू ठिक्ठा घर है यहाँ पर सत्तर असी घर तो लग रहे हैं यहाँ पर देखने से पता चल रहा है किबर विलेज का पहाड की चोटियों पे रवस्ता है यह विलेज नीचे पहाड है उसकूपर यह विलेज आपका बसा हुआ है किबर विलेज पांचो के आसपास आवादी है यहाँ की और यहाँ से काजा 20 किलोमीटर के आसपास होगा और यह सामने देखिए थोड़ी बहुत खेती वाली जमीन है इधर भी उपर की तरफ लैंडस्केप बहुत ही जवरदस्थ है किबर विलेज का दूसरी तरफ काले काले पहाड है जिस पे स्नोफॉल हो रखा है विंटर के टाइम का किबर विलेज में बहुत सारे होमस्टेइ भी है तो स्टेइ करना चाहते हो तो होमस्टेइ है यहाँ पर खाने पिने की सुवीदा है तो इजली स्टेइ कर सकते हो किबर विलेज में विलेज के आज पास थोरे फ्लैट लैंड है जिस पर समर के टाइम में कल्टिवेशन होता है यहाँ पर बेसिक पोटेटो जौ और मटर की खेती होती है जिस पर खेती है